दोस्तों नमस्कार, मैं Ajay Kumar Verma S C N A B C. अभी बारिश का मौसम चल रहा है दोस्तों, और बारिश के मौसम में ना एक चीज़ बहुत ही कॉमन है। कॉमन ये चीज़ें हैं दोस्तों कि अभी ना हर एक बंदे के फार्म पर मैं देख पा रहा हूँ कि सबका लीटर जो है डैमेज हो जा रहा है। अब लीटर डैमेज हो जा रहा है दोस्तों, तो वो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा नुकसान का कारण लीटर ही होता है, प्रॉफिट का कारण लीटर ही होता है। और लीटर में अगर आपके दिक्कत हुई तो मान के चलिए हंड्रेड टेन परसेंट दोस्तों आपका लाट बिगड़ेगा। क्योंकि लीटर एक ऐसी चीज़ है दोस्तों कि ये अगर बेहतर है तो आपका मुर्गा भी बेहतर रहेगा, अगर लीटर नहीं बेहतर है तो आपका मुर्गा भी बेहतर नहीं रहेगा। ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ दोस्तों कि मेरा खुद का आठ साल का एक्सपीरियंस है इसमें। अगर आपके लीटर में खराबी आई तो मान के चलिए कि आपका मुर्गा जो है ये कभी भी ग्रोथ नहीं करेगा। जैसे दोस्तों इस फार्म का जो कंडीशन है, अभी ये फार्म है दोस्तों, और इस फार्म में ना 24 दिन में मुर्गा 1100 ग्राम वज़न आ गया था। तीन दिन मतलब वो वज़न, दो दिन पकड़ लीजिए, दो दिन से वज़न नहीं आ रहा था। तो जब हमें पता चला, हमने कहा कि भाई कल भी वज़न किया गया, परसों भी वज़न किया गया, दो दिन लगातार वज़न करने के बाद में पता ये चला कि भाई वज़न नहीं आ रहा है। तो वज़न ना आने का कारण भी होना चाहिए ना। तो फिर हमने फीड चेक की, फीड एकदम सही थी। प्लस उसके बाद में हमने चेक किया कि भाई वाटर इनटेक कैसा है, वाटर इनटेक भी सही था, बीट भी सही थी, पर मुर्गा वज़न नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं लीटर पे जा रहा है। और लीटर दोस्तों इतना बेकार लीटर की अब क्या बताएं आपसे। मतलब लीटर में ना बड़ी बड़ी सी पपड़ी, मतलब मान के चलिए चार इंच की पपड़ी निकल रही है, और वो भी जितना भी लीटर है ना वो एकदम टाइट सा हो गया है। उस पर बर्ड बैठेगा तो उसका जो देखिए बर्ड का जो डाइजेशन सिस्टम होता है वो भी हमेशा मिट्टी में लग के रहता है। साथ ही साथ में उनकी जो कलेजी होती है वो भी ग्राउंड में लग के रहती है। तो इसीलिए दोस्तों मुर्गे को ना हमेशा सूखा वो दिया जाता है, सूखा लीटर दिया जाता है, ताकि इन सारी दिक्कतों से मुर्गा अपना बच सके।
हम जब इन सारी चीज़ों को देखें दोस्तों तो आपको मैं सच्ची बता रहा हूँ कि मैंने कहा आप भी काम शुरू करो और मैं साथ में हूँ मैं भी काम करूँगा। तो <clears throat> हमने क्या किया है दोस्तों कि यहाँ पे लीटर को अल्टीमेटली अगर आपको सूखा करना है, यानी जो आपका भूसी होता है दोस्तों, वो अगर मान लीजिए वो राइस पॉलिश की भूसी है, राइस की भूसी है, यानी जो चावल होता है, चावल की भूसी है दोस्तों, जिसको हम लोग आम भाषा में हमारे गाँव में दोस्तों भूसी बोलते हैं, लेकिन अगर ये कभी डैमेज होती है ना तो मैंने देखा है इसको अगर आप चूना, ओनली चूना आप कितना भी मार दो, लेकिन उससे सही नहीं होती है। क्योंकि इसमें ना भुरभुरापन जैसा होना चाहिए, वो नहीं हो पाता है। तो <clears throat> हमने क्या किया कि इसमें इसको अच्छे से भुरभुरा बनाने के लिए आपको एक काम करना होता है, जो होता है आपका single super phosphate. Single super phosphate दोस्तों हमने लिया है, इसमें सिंगल सुपर फास्फेट और साथ में एकदम पिसा हुआ चूना, यानी अगर चूने को दोस्तों, चूने को आप लेके आते हैं, वो बड़ा बड़ा सा अगर टुकड़ा टाइप से है तो उस पर क्या करिए, पानी छिड़क दीजिए। पानी छिड़कोगे तो उसके तीन से चार घंटे के अंदर अंदर वो पूरा एकदम से भूसा बन जाएगा, मतलब एकदम बारीक हो जाएगा। तो बारीक वाला ही चूना अपने को चाहिए, तो वो चूना ले लिए और उसमें हमने मिला दिया सिंगल सुपर फास्फेट। इन दोनों को मिला करके और हमने क्या किया कि इन दोनों चीज़ों को मिलाने के बाद में दोस्तों इसको ना टोटली हमने कहा एक आध फीट में दस फीट में नहीं करना है, इसको पूरे भूसी में मिला दो। एक्चुअली क्या है कि बारिश के मौसम में सबका भूसी जो है, जो लीटर होता है ना, वो ख़राब हो जाता है। तो इसीलिए हमने क्या किया कि सारी की सारी भूसी में इसको मिलवा दिया। मिलवाने के बाद में दोस्तों हमने क्या किया कि पहले जो नीचे पड़ी हुई भूसी है उसके ऊपर चूना डाले। चूना डालने के बाद में उसको अच्छे से रैक करवाए, ज़बरदस्त रैक करवाए। रैक करवाने के बाद में उसमें फिर से उसके ऊपर नई भूसी ऐड कर दी है। नेक्स्ट डे में जब दोस्तों उसको रैक किया जाएगा ना, तो नीचे वाली भूसी प्लस ऊपर वाली भूसी ये दोनों मिलेंगी तो थोड़ा सा वो भूसी ना हल्का होगा और भुरभुरा टाइप से बनेगा। भुरभुरा टाइप से जब भूसी बनेगा दोस्तों तो ही आपके मुर्गे को मज़ा आएगा, क्योंकि बर्ड का ब्रायलर में एक बहुत ही कॉमन चीज़ें हैं। ब्रायलर ही नहीं बल्कि हर एक पक्षी में। आप टर्की कर लीजिए, गिनी फाउल कर लीजिए, या आप फाइटर मुर्गे का रखिए या देसी मुर्गे का रखिए, किसी भी प्रकार के मुर्गे का रखिए, उसमें हमने देखा है इस चीज़ को कि अगर इन चीज़ों पे आप क्या करेंगे कि जैसे ही इन चीज़ों को रखते हैं आप अपने फार्म के अंदर, और जब इनको ना अच्छी भूसी मिलती है तो ये क्या करते हैं, अपने पैर से इसको हटाते हैं, बार बार हटाएँगे। ये इनका एक्सरसाइज होता है। जितनी बार ये पैर से हटाते हैं ना, उतना इनका एक्सरसाइज होता है। और ज़बरदस्त वाला एक्सरसाइज करने के बाद में बर्ड आपका क्या करेगा कि वो उस उस पर रिलीफ महसूस करता है। तो रिलीफ महसूस करने के बाद में दोस्तों वो ना बहुत ही अच्छे से, बहुत ही अच्छे से, मैं सच्ची बता रहा हूँ, बहुत ही अच्छे से वो बर्ड ना उसमें बैठेगा, एक्सरसाइज करेगा तो ग्रोथ आना निश्चित है। लेकिन दोस्तों आपकी भूसी हमेशा, ये फार्म में मैं बता रहा हूँ दोस्तों, अभी मैं इस फार्म का जो रिजल्ट है, पिछले दाई रिजल्ट गया था, वो रिजल्ट एक नंबर का था। इस बार भी इसका रिजल्ट गजब का जाएगा। ये मैं हम हम एक चीज़ बता दें दोस्तों, आप जितना ज़्यादा मेहनत करते हो उतना ही बेहतर रिजल्ट होता है। मैं आप आप लोगों को भी, भी बार बार बोलता हूँ कि भाई मेहनत करो, भूसी ख़राब ना होने दो, मल्टीविटामिन कब चलाना है उसको टाइमली चलाओ, एंटीबायोटिक कब देना है उसको टाइमली चलाओ। किडनी प्रेशर का सबसे बड़ा रोल ब्रायलर में किडनी प्रेशर एकदम भगवान है दोस्तों, उसको टाइमली चलाओ। ये सारी दवाएँ ना उसके साथ में ग्रोथ प्रमोटर की भी, चाहे वो देसी हो या अंग्रेजी हो, उनको भी समय से चलाओ। इस तरह से अगर आप लोग प्रयोग करोगे दोस्तों ना, गारंटी है यार, गारंटी के साथ बोलता हूँ, बहुत ही गजब का रिजल्ट रहता है। अभी ना मैं आपको बताना चाहूँगा, कुछ हमारे ऐसे दोस्त हैं ना जो हमारी वीडियो को गलत बोलने लगते हैं। गलत बोलने वालों, कभी एक रिजल्ट नहीं सही जाता है तुम्हारा, और मुझे बोल रहे हो। मैंने ना अपने जीवन में वो वो चीज़ें देखी हैं और उतना बेहतर मैंने काम किया है इस ए, कि क्या बताऊँ आपको। भाई poultryfarming में ना आपको खुद से काम करना पड़ेगा। आप बहुत बड़े मालिक हो तो मालिक बने बैठे रहो, काम तो करना ही पड़ेगा। आप काम नहीं करोगे, अगर बंदे को नहीं समझ में आ रहा तो आपको भी काम करना पड़ेगा। हम भी वही करते हैं, आपको भी वही करना पड़ेगा।
लेकिन दोस्तों, मैं आप लोग को ये सारी चीज़ों को छोड़ करके मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि हमेशा इन सारी चीज़ों का ध्यान रखिए, बहुत ही अच्छे से मैनेजमेंट रखिए। आपका मैनेजमेंट जितना बेहतर होगा, उतना ही बेहतर रिजल्ट होगा दोस्तों। गारंटी के साथ उतना ही बेहतर रिजल्ट होगा, उसमें कोई डाउट नहीं है। अगर कहीं बर्ड में कोई प्रॉब्लम आती है, जैसे अभी आम चीज़ के लिए छींक छाक की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। सुबह से मेरे पास कम से कम मान के चलिए चौवन फ़ोन आया है, उसमें से कुछ मेरे जो मेंबर वाले हैं वो भी थे और कुछ ऐसे थे जो कि बंदे बाहर वाले थे। तो सबके यहाँ एक ही बात बोल रहे हैं कि सर हमारे यहाँ तो छिक छक आ गई है। छिक छक आ जाए दोस्तों तो उसमें क्या करिए कि एक अजिथ्रोमाइसिन टेबलेट है 500 सौ और उसके साथ में डोलो 500 सौ इन दोनों को आपको चला देना है। लेकिन इसको कैसे चलाना है, कितनी देर के पानी में चलाना है, ये ध्यान रख के आप लोग चला दीजिए। और जैसे ही चलाओगे ना, ये सब दिक्कत खत्म हो जाएगी। छिक छाक को कभी भी सीआरडी मत समझो, इक्वली मत समझो, साउंड अलग है और बीमारी अलग है। जब आप पोस्टमार्टम करोगे ना, तब आपको सही से पता लगेगा कि इसमें वास्तव में सीआरडी आ गई है। ठीक है दोस्तों, तो हमेशा ध्यान रखिए। बाकी आशा करता हूँ कि यह वीडियो में हमने जो काम किया वो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों को शेयर करें।